पुलिस की गिरफ्ट में खड़े ये लोग वही हैं जो आपदा में भी अपना मुनाफ़ा लेने के लिए लोगों की जान से खेल रही हैं। नुएडा के DCP क्राइम अभिशेक सिंग ने बताए कि पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी। ठाना सेक्टर 24 नुएडा पुलिस और क्राइम ब्रांच नुएडा की कारवाई में रेमेड सिवर इंजेक्शन की काला बाजारी करते हुए तीन अभ्युक्तों हमजा मुजिबुर्ग डॉक्टर नीश्वत इमाम को गिरफ्तार किया गया। तीनों व्यक्तियों में डॉक्टर इमाम जिसने स्वें को लाल बहादर शाष्टी अस्पताल दिली में कार्यत बताया है। तीनों को ग्रफ्तार कर लिया है। इनके किलाब धारा 420, धारा 18A, औशिदी और प्रसधान समागरी अधिनियम 1940 और धारा 3 महमारी अधिनियम 1897 और धारा 52 ट्रिक्पर आप्दा प्रदिबंधन अधिनियम 2005 के तहत मुकदमा पंजिगृत कर लिया है। इसको काइम राष्ट और सेक्टर 24 खाने की पुलिस गौला सहींत रूप से, तीन विक्तियों को रिकाला गजावी करते में तीन वाइल्स के साथ गिरफ्तार किया गया। इसमें तीन विक्ति मुझीब, हम्जा तथा डॉक्टर इमाम तो गिरफ्तार किया गया है। मुझीब और हम्जा इन में से एक गाजयबाद में एक बनी ट्रांसफर की दुकान चलाता था। और दूसरा जो है वो माड़ा में एक फार्मसी में काम करता था। और इनकी मुलाकात डॉक्टर इमाम से जिसके द्वारा लाल बहादूर शास्त्री हास्पिटल डेली में कारे करना बताया गया है। उससे अपने एक रिलिटिव के माध्यम से संपर्क हुआ था। जब यह उसके लिए रेम डिजेवर इंजेक्शन की प्रोक्यूर्मेंट की कोशिश कर रहे है। और उस इंजेक्शन को इन्होंने उसके बाद उसके काला बादारी करना शुरू कर दिया। और डॉक्टर इमाम की माध्यम से ऐसे घर जरूरतमन पेशेंट्स से जिनकी आवशक्ता के उप्रांट जो है उनके पास इंजेक्शन बच गए हो या उन्हें आवशक्ता ना हो उनसे इंजेक्शन नॉर्मल गेट्स में खरीबते थे और उससे जो है करीब पैतिस ज़़ा जगी आवी